नमस्कार किसान दोस्तों, स्वागत है आप सभी को एक और नए वीडियो के साथ। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे मुर्गी में होने वाले coccidiosis बीमारी के बारे में। दोस्तों ये बीमारी मुर्गी में कैसे लगता है और ये बीमारी के लगने की वजह से मुर्गी में कितना नुकसान होता है और अगर ये बीमारी आपकी मुर्गी में लग गया है तो उसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं, ये सारी चीज़ के बारे में आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। तो दोस्तों जैसे हमने पिछले एक वीडियो में बताया था चार बीमारी के बारे में जो कि बरसात में होता है और सबसे जानलेवा मुर्गी के लिए साबित होता है, तो उनमें से दोस्तों सबसे जो खतरनाक बीमारी हमने बताया था वो coccidiosis बीमारी था, जो कि दोस्तों बरसात के टाइम में सबसे ज़्यादा मुर्गी में होता है। ये बीमारी फार्म में आने का सबसे मेन जो कारण है वो है दोस्तों लीटर को गीला रखना। यानी अगर आपके फार्म में किसी भी तरह से अगर बारिश का पानी अंदर आ रहा है, लीटर गीला हो रहा है, तो वैसे में दोस्तों मुर्गी में coccidiosis का प्रॉब्लम हो सकता है। ये बीमारी एक बार फार्म में आने के बाद दोस्तों नेक्स्ट बैच जब आप डालोगे तो उसमें भी नब्बे परसेंट चांस होता है ये बीमारी उस बैच में लगने का। इस बीमारी का सबसे मेन और बड़ा सिम्टम्स जो है वो है दोस्तों ब्लडी डायरिया। यानी मुर्गी जब बीट करेगी, अगर बीट से खून आ रहा है तो उस दौरान फिर आपको अंदाज़ा लगा लेना होगा कि मुर्गी में coccidiosis का प्रॉब्लम हो चुका है। इसके साथ साथ दोस्तों मुर्गी काफ़ी ज़्यादा वीक हो जाती है, मुर्गी के बॉडी से पानी का परसेंटेज बहुत कम हो जाता है, मुर्गी धीरे धीरे खाना कम खाती है, दाना कम खाती है, भूख कम लगता है और एक टाइम में ऐसा आ जाता है जब दोस्तों मुर्गी का मॉर्टेलिटी हो जाता है। अगर दोस्तों शुरुआती दौर में इस बीमारी का इलाज दिया जाए, ट्रीटमेंट किया जाए तो मुर्गी ठीक हो जाती है। लेकिन दोस्तों ये बीमारी अगर बहुत ज़्यादा मुर्गी में फैल जाता है और उस दौरान अगर आप इसका ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हो तो वैसे में दोस्तों मुर्गी को बचाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। इसके बाद दोस्तों सबसे इम्पॉर्टेंट जो है वो है कि आप शुरुआती तौर पे इस बीमारी को कैसे पहचान करेंगे, कैसे पकड़ेंगे। तो उसके लिए सबसे बेस्ट उपाय मैं आपको बता रहा हूँ वो है कि आप अपनी मुर्गी को जहाँ पर भी रखते हैं उस जगह पे, यानी उस फ्लोर पे आपको पेपर बिछा देना होगा। जगह जगह पर अगर आप पेपर बिछा देंगे तो उसमें क्या होगा कि उसके ऊपर मुर्गी बीट करेगी, उसके बाद आपको उस बीट को जाके देखना होगा। बीट को देखेंगे, अगर उसमें से आपको खून नज़र आता है तो फिर आपको ट्रीटमेंट स्टार्ट करना होगा। और ख़ास करके अभी बरसात के टाइम में आप इस प्रोसेस को ज़रूर से अप्लाई कीजिए अपने फार्म में, जिससे कि आपको शुरुआती दौर पे ऐसे खतरनाक बीमारी को पकड़ने में आसानी होगा। इसके बाद अगर आपके मुर्गी के बीच से खून नज़र आ रहा है, यानी अगर आपकी मुर्गी को coccidiosis का प्रॉब्लम हो चुका है, लग चुका है, तो उसके लिए फिर आपको ट्रीटमेंट स्टार्ट करना होगा इनिशियल स्टेज में। तो ऐसे प्रॉब्लम के लिए सबसे बेस्ट जो मेडिसिन है वो है दोस्तों मार्कॉर। ये एक होम्योपैथी मेडिसिन है जो कि बहुत ही अच्छा काम करता है, खास करके ब्लडी डायरिया में, यानी coccidiosis बीमारी में।
तो ये जो मेडिसिन है ये दोस्तों आप होम्योपैथी जो भी मेडिकल शॉप्स है वहाँ से जाके अगर आप बोलोगे कि मार्कोर टू हंड्रेड सी चाहिए तो फिर वो आपको जो है उपलब्ध करा देंगे। तो जब आप इस मेडिसिन को लेके आ जाओगे तो उसके बाद आपको जो है इसको देना होगा। तो देने के लिए जो प्रॉपर मात्रा है वो है दोस्तों एक एम एल आपको मेडिसिन को पर दो लीटर पानी में मिला के अपनी मुर्गी को देना होगा। और जब आप इस मेडिसिन को पानी में मिलाओगे तो उस दौरान आपको एक बात का ध्यान रखना है कि किसी भी तरह से मेडिसिन को टच नहीं करना है, यानी किसी भी तरह से मेडिसिन में जो है नाखून नहीं लगना है। अगर आप उसमें नाखून लगा देंगे तो फिर ये मेडिसिन मुर्गी में काम नहीं करेगा। इसके बाद दोस्तों ये मेडिसिन्स देने का सबसे सही टाइम है वो है रात के टाइम, यानी रात भर के पानी में आपको ये मेडिसिन मिला के अपनी मुर्गी को पिलाना होगा, जितना भी डोज आपको बताया गया है। जैसे सात बजे से आपको इस मेडिसिन को देना स्टार्ट करना होगा, यानी जब शाम के सात बज जाएगा उसके बाद से आपको पानी को जो भी पहले पानी दिए थे उस पानी को चेंज करना होगा। फिर आप जो है रात भर में जितना भी पानी पिलाते हैं मुर्गी को, जैसे सपोज़ अगर आप दस लीटर पानी रात भर में मुर्गी में देते हैं पीने पीने के लिए, तो उस दौरान फिर आपको पाँच एम एल जो है आपको इस मेडिसिन को उसी दस लीटर पानी में मिला के रात भर के लिए पीने के लिए छोड़ देना होगा। तो ऐसे करके आपको लगातार इस मेडिसिन को तीन दिन चलाना होगा। जब दोस्तों आप तीन दिन मेडिसिन को लगातार चला दोगे उसके बाद आप देखोगे जो भी पहले मुर्गी के बीट से खून नज़र आ रहा था वो दोस्तों अब नज़र नहीं आ रहा होगा। लेकिन दोस्तों अगर आप चाहते हो कि ये बीमारी आपके फार्म तक ना आए तो उसके लिए आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा। जैसे दोस्तों फार्म के अंदर किसी भी तरह से बरसात का पानी नहीं आने देना होगा। और दोस्तों जो लीटर है उस लीटर को हमेशा सूखा रखना है। लीटर दोस्तों अगर आपको कहीं गीला नज़र आ रहा है तो उसको आप तुरंत चेंज कर दें। और दोस्तों समय समय में जो है लीटर के ऊपर जो है चूना पाउडर का छिड़काव करते रहना है। तो ऐसे में क्या होगा कि अगर लीटर में ज़्यादा मॉइस्चर बना रहेगा तो अगर आप चूना पाउडर उसमें छिड़क दोगे तो फिर वो चूना पाउडर उस मॉइस्चर को सोख लेगा। फिर दोस्तों आपको पानी में ध्यान देना होगा, यानी मुर्गी को जो पानी आप पीने के लिए देते हैं वो शुद्ध पानी मुर्गी को पिलाना होगा। फिर जो भी फीड अपनी मुर्गी को खिलाते हैं, फीड को खिलाने के बाद आप जो है बोरा को अच्छे से टाइट करके बांध के रखिए, खुला बिल्कुल ना छोड़िए। तो अगर आप ये कुछ बातों का ध्यान रखते हैं तो वैसे में आपके फार्म में ये बीमारी नहीं आएगा। तो बस किसान दोस्तों आज का था ये एक छोटा सा वीडियो। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर देना। और दोस्तों अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन को भी ऑल पे प्रेस कर लेना। तो किसान दोस्तों मिलेंगे कभी किसी और वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, टाटा, जय किसान।